अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Bakra Eid Special हरी मिर्च के तले हुए गोश्त की रेसिपी। बकरीद पे बहुत सारा गोश्त होता है और हम अक्सर सोचते हैं कि क्या बनाएं, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही चटपटा, मज़ेदार और चटखारेदार बनकर तैयार होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने ले लिया है यहाँ पर आधा किलो मटन। ये मैंने बोनलेस मटन लिया है, आप चाहें तो विद बोन्स भी ले सकते हैं। इसे हम एक प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून नमक, एक मीडियम साइज़ का प्याज इस तरह से बारीक बारीक कटा हुआ, और एक ग्लास पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब प्रेशर कुकर का लिड लगाकर हम इसे हाई हीट पर तीन विसल्स तक पकाएंगे और फिर लो हीट पर तीन से चार विसल तक पकाएंगे, जब तक कि गोश्त 80% गल ना जाए। तो चलिए तब तक हम हरा मसाला बना लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए आठ से नौ हरी मिर्चें, आधा मुट्ठी पुदीना, आधा कप दही और दो मुट्ठी हरा धनिया। इसका हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। पुदीने की क्वांटिटी हमने कम ली है क्योंकि हम इसे सिर्फ फ्लेवर के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रेशर कुकर का लिड मैंने खोल दिया है, गोश्त गल चुका है। अब ये जो पानी है इसे हम हाई फ्लेम पर सुखा लेंगे। तो देखिए पानी अच्छे से ड्राई हो गया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने एक पैन में आधा कप ऑयल गरम कर लिया है। अब ऑयल में हम ऐड कर देंगे दस से बारह लहसुन की कलियां, इस तरह से मोटी मोटी क्रश की हुई, और इसे मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें हमने जो मटन बॉईल करके रखा है वो ऐड कर देंगे। लहसुन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, आप ज़रूर ऐड करें। इसे हमें मीडियम हाई फ्लेम पर फ्राई करना है, अच्छे से तलना है जब तक कि इस पर एक अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। ये देखिए मटन पर अच्छा सा कलर आना शुरू हो गया है और मटन अब अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हरा मसाला हमने पीस कर रखा हुआ था। और अब मसाले को मटन के साथ अच्छी तरह से तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पर हम भून लेंगे ताकि मसाले का कच्चापन निकल जाए। ये देखिए इस तरह से बहुत ही मज़ेदार गोश्त बनकर तैयार होता है। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगी। तो अब देखिए यहाँ पर गोश्त अच्छे से भून चुका है मसाले के साथ। हम इसमें ऐड कर देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हम ऑलरेडी पहले भी डाल चुके हैं, इसलिए थोड़ा ही नमक ऐड करना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इस पॉइंट पर हमें ऐड कर देना है एक नींबू का रस और फिर इसमें हम डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्चें और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए हमारा बहुत ही मज़ेदार चटाखेदार हरी मिर्च का तला हुआ गोश्त अब तैयार है। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसे एज अ स्टार्टर सर्व कर सकते हैं या फिर तंदूरी रोटी, रुमाली रोटी या चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। देखिए सॉफ्ट जूसी बहुत ही मज़ेदार और आसान। ये देखिए मैं आपको एक तोड़ कर बताती हूँ। बहुत ही कम टाइम में आप ये मज़ेदार सा गोश्त बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को LIKE करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ SHARE करें और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें।